हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने इंग्लिश रीडर बुक का third chapter Rohit learns a lesson start करेंगे। Rohit learns a lesson. Learn यानी क्या होता है? सीखना। एस लर्न सीखता है, अ लेसन रोहित एक सबक सीखता है। Let's think, सोचिए, do you always obey your parents and elders? क्या आप हमेशा अपने माता पिता और बड़ों का कहना मानते हैं? Let's find, पता लगाइए सोचकर, why it is necessary to obey our parents and elders. अपने माता पिता और बड़ों का कहना मानना क्यों ज़रूरी है? What will happen if we disobey our parents and elders? यदि हम अपने माता पिता और बड़ों की आज्ञा नहीं मानेंगे, उनका डिसओबे करेंगे तो क्या होगा? ये हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। Rohit was the only son of his parents. Rohit अपने माता पिता का इकलौता बेटा था। He was only seven years old. वह केवल सात साल का था। But he was a haughty boy. Haughty, haughty का मतलब क्या होता है? घमंडी, दम्भी। He read in a renowned public school of the city. वह शहर के एक जाने माने स्कूल में पढ़ता था। एवरी मॉर्निंग, रोजाना सुबह, he would get ready for the school. वो स्कूल के लिए तैयार हो जाता। रोज सुबह वो स्कूल के लिए तैयार हो जाता। वियर यूनिफॉर्म, अपने यूनिफॉर्म पहनता। एंड his father, और उसके पिताजी, would drop him in the school, उसे स्कूल में छोड़ते। वन डे, एक दिन, his father had an urgent meeting in his office. एक दिन उसके पिताजी को ऑफिस में अर्जेंट मीटिंग थी। अर्जेंट का मतलब होता है आवश्यक, बहुत ज़रूरी मीटिंग थी। सो, इसलिए रोहित मदर सैड, रोहित की माँ ने कहा, that she would take him to school by rickshaw, कि वो उसे रिक्शा से स्कूल ले जाएंगी। क्या कहा कि रोहित की माँ ने कहा कि वो उसे रिक्शा से स्कूल ले जाएंगी। एज you know, जैसा कि आप जानते हैं, रोहित वाज हॉटी। रोहित कैसा था? घमंडी था, जिद्दी था। He said, उसने कहा, that he would not go by rickshaw, कि वो रिक्शा से स्कूल नहीं जाएगा। एंड his father, और उसके पिताजी, Should drop him in the school उसके पिताजी को उसे स्कूल छोड़ना चाहिए। His mother उसकी माँ ट्राइड टू कन्विंस हिम उसकी माँ ने उसे कन्विंस यानी समझाने की कोशिश की। But he was not ready to listen लेकिन वो सुनने के लिए तैयार नहीं था। एट लास्ट और अंत में his father had to drop him as usual उसके पिताजी को उसे रोजाना की तरह छोड़ना पड़ा। सो, इसलिए Rohit reached school Rohit school पहुँचा विथ his father अपने पिताजी के साथ। His father was already late for his office उसके पिताजी ऑफ़िस के लिए पहले ही लेट हो चुके थे ऑलरेडी पहले से ही। He was in hurry hurry का मतलब क्या होता है? जल्दबाजी। वो जल्दी में थे। एंड when और जब he was trying to cross the road वो सड़क पार करने की कोशिश कर रहे थे। His scooter bumped into a pit उनका स्कूटर एक खड्डे में उछला and fell and he fell down और वो नीचे गिर गए। People took him to a doctor's chamber लोग उन्हें डॉक्टर के केबिन में ले गए। The doctor bandage his wounds doctor ने उस, उनके घावों पर बैंडेज की। बैंडेज क्या होती है? पट्टी की वुंड्स घावों पर। गेव हिम सम मेडिशंस और उन्हें कुछ दवाइयाँ दी। मेडिशंस यानी दवाइयाँ। एंड एडवाइज्ड हिम और उन्हें सलाह दी कंप्लीट रेस्ट पूरा आराम करने की for the day. He had to miss the important meeting और उन्होंने अपने उस दिन की he had to miss the important meeting उन्होंने अपने उस दिन की जो महत्वपूर्ण मीटिंग थी वो छूट गई उनकी। Rohit return home in the afternoon Rohit दोपहर में घर लौटा। He looked in the kitchen उसने रसोई घर में देखा। But mother was not there लेकिन माँ वहाँ नहीं थी। He went to the bedroom फिर वो कहाँ गया? बेडरूम में। But what did he see there वो वहाँ क्या देखता है? His father was laying on the bed उसके पिताजी बिस्तर पर लेटे हुए थे। There were bandages on his arms and forehead उनके भुजाओं पर और माथे पर पट्टियाँ थी। His mother was sitting beside उसकी माँ वहाँ पर बैठी हुई थी। सम मेडिशंस कुछ दवाइयाँ वर कैप्ट रखी हुई थी ऑन the side table पास की टेबल पर, मेज पर। एट वंस उसी समय रोहित रियलाइज्ड रियलाइज्ड का मतलब महसूस हुआ। रियलाइज्ड का मतलब क्या हुआ? महसूस हुआ एवरीथिंग उसको सब चीज़ें महसूस हो गई, वो समझ गया। ही रियलाइज उसने महसूस किया that it was his haughty nature कि यह उसका जिद्दी स्वभाव था। That was behind the accident उसका जिद्दी स्वभाव ही इस एक्सीडेंट का कारण था। He stood वह खड़ा रह गया साइलेंटली चुपचाप इन वन कॉर्नर एक कोने में। टीयर्स टीयर्स का मतलब होता है आँसू रोल्ड लुढ़क पड़े डाउन फ्रॉम हिज आईज, आँसू उसकी आँखों से लुढ़क पड़े या बाहर बहने लगे। Just then his father open his eyes, तभी उसके पिताजी ने अपनी आँखें खोली। ही सॉ द रोहित, उन्होंने रोहित को देखा एंड वेव्ड हिज हैंड, और अपना हाथ हिलाया टू कॉल हिम नियर, उसे पास बुलाने के लिए। Rohit forget everything, Rohit हर सब चीज़ें भूल गया। He rushed towards his father, वह अपने पिताजी की तरफ दौड़ा एंड हग्ड हिम, और उनको गले लगा लिया, गले लग गया। He was sobbing, sobbing का मतलब होता है सुबकना। He was sobbing, वो सुबक रहा था, बिटरली, बुरी तरीके से। He was also uttering, वो बुदबुदा भी रहा था, पापा पापा please forgive me. Forgive का मतलब होता है माफ़ करना। पापा मुझे माफ़ कर दीजिए। दिस टाइम, इस बार। आई प्रॉमिस, मैं वादा करता हूँ। I shall never be disobedient again, मैं कभी आपकी अवज्ञा नहीं करूँगा। अवज्ञा मतलब कहना नहीं मानना। हिज फादर, उसके पिताजी ने क्लैप्स्ड हिम का मतलब उसे कसकर सीने से लगा लिया। ऑन हिज चेस्ट, अपने सीने से, उसके पिताजी ने कसकर उसे सीने से लगा लिया। There was tears in his eyes, उनकी आँखों में भी आँसू थे। बट लेकिन they were the tears of joy, लेकिन वो आँसू खुशी के थे। फ्रॉम दैट डे, उस दिन से Rohit nature change completely, Rohit का स्वभाव पूरी तरीके से बदल गया। तो इस स्टोरी से स्टूडेंट्स हमें क्या सीखने को मिलता है? रोहित ने क्या सीखा और स्टूडेंट्स ने क्या सीखा? हमें कभी भी हॉटी नेचर का नहीं होना चाहिए, जिद्दी और घमंडी नहीं होना चाहिए। हमें अपने एल्डर्स और पेरेंट्स का कहना मानना चाहिए। तो ये चैप्टर पढ़ने के बाद आप वर्ड बैंक के जो वर्ड मीनिंग है वो अपनी नोटबुक में लिखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स की शीट आपको भेजेंगे। Okay students, thank you.